देश की जांच एजेंसियां लगातार भ्रष्टाचारियों और धोखेबाजों पर नकेल कस रही है, जिससे उनका सांस लेना भी दूभर हो गया है। लगातार जांच एजेंसियां एक के बाद एक धोखेबाज को अपनी गिरफ्त में ले रही है और उनकी संपत्तियों पर तगड़ा एक्शन हो रहा है। करोड़ों की संपत्ति को जब्त भी किया जा रहा है। देश के अलग-अलग राज्यों में ED का डंडा अलग-अलग मामलों में चल रहा है। तो चलिए पूरी कहानी आपको बताते हैं कि किस तरह से जांच एजेंसियां अपना एक्शन ले रही हैं। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ परवीन शेख और आप देख रहे हैं हमारा खास शो कच्चा चिट्ठा।
कई राज्यों में जांच एजेंसियों का डंडा, करोड़ों की संपत्तियों पर चला चाबुक। ED CBI ने भ्रष्टाचारियों पर कसी नकेल, धोखाधड़ी से लेकर कई मामलों में तगड़ा एक्शन।
ED CBI देश के अलग-अलग राज्यों में भ्रष्टाचारियों के खिलाफ एक्शन ले रही है और लगातार एक के बाद एक भ्रष्टाचारी पर शिकंजा कस रहा है। अब हजारों करोड़ की संपत्ति को ED ने जब्त करके हड़कंप मचा दिया है और साफ संदेश दे दिया है कि किसी भी तरह से गलत करने वालों को बख्शा नहीं जाएगा। दरअसल बैंक से धोखाधड़ी मामले में प्रवर्तन निदेशालय यानी ED ने गुरुग्राम में मौजूद Amtek Auto Limited की 5115 करोड़ रुपए की संपत्ति को जब्त कर लिया है। ED ने मनी लॉन्ड्रिंग की जांच के बाद ग्रुप की पिचासी संपत्तियां कब्जे में ली हैं। Amtek Auto पर सरकारी बैंकों से कर्ज लेकर हेराफेरी का गंभीर आरोप लगा था।
कर्ज लेकर कई कंपनियों में लगाया।
ग्रुप के निदेशक Arvind Dham और उनके साथियों ने सरकारी बैंकों से सत्ताईस हजार करोड़ रुपए का मोटा कर्ज लेकर फर्जी कंपनियों में लगाया। 500 से ज्यादा कंपनियों में पैसा इन्वेस्ट करने के बाद सभी को दिवालिया घोषित कर दिया। इस मामले में फरवरी में सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की गई थी और इस पर सर्वोच्च न्यायालय ने ED को जांच के आदेश दिए थे। ED की जांच में महाघोटाले की परतें खुलती चली गईं। जांच में दोषी पाए जाने के बाद 9 जुलाई को अरविंद को गिरफ्तार कर लिया गया था।
एक दो नहीं तेरह राज्यों में संपत्तियां।
ED ने मामले की जांच के बाद हरियाणा और पंजाब के गुरुग्राम, रेवाड़ी, पंचकुला, चंडीगढ़ में कई प्रॉपर्टी अटैच की है। एमटेक ग्रुप की सभी संपत्तियां यूपी के साथ ही तेरह अलग-अलग राज्यों में फैली हुई हैं। मनी लॉन्ड्रिंग मामले में एमटेक ग्रुप की अन्य संपत्तियां ARG limited, ACIL limited, Metalis forging limited और कस्टेक्स टेक्नोलॉजी लिमिटेड भी जांच के दायरे में है। जैसे जैसे जांच बढ़ेगी और भी कई चौंकाने वाले खुलासे होंगे।
CBI भी कर चुकी है जांच।
CBI भी एमटेक ग्रुप के फर्जीवाड़े की जांच कर चुकी है। उसने आईडीबीआई बैंक और बैंक ऑफ महाराष्ट्र की शिकायतों के आधार पर एफआईआर दर्ज की थी। तब पहली बार ये बात सामने आई थी कि Arvind Dham और उनकी ग्रुप कंपनियों ने बैंक को लोन शेल कंपनियों में स्थानांतरित कर दिया था। फरवरी में सुप्रीम कोर्ट ने एक जनहित याचिका पर सुनवाई करते हुए बैंक धोखाधड़ी की जांच का निर्देश जो है वो ED को दिया था, जिसके बाद इस पूरे मामले की परतें खुलती चली गईं।
मोटर वाहन उपकरण बनाने वाली कंपनी है Amtek Auto.
Amtek Auto Limited की स्थापना साल उन्नीस में हुई थी। ये कंपनी ऑटोमोटिव कंपोनेंट्स के सेक्टर में एक प्रमुख सप्लायर है। Forging, high pressure die casting, machining और सब असेंबली में कंपनी को एक्सपोर्ट करती है। कंपनी का हेडक्वार्टर गुरुग्राम में है। कंपनी की व्यावसायिक गतिविधियों में wheel bolt, cylinder head bolt और सस्पेंशन बोल्ट जैसे ऑटोमोटिव पार्ट्स का निर्माण शामिल है। एसईआईएल लिमिटेड अलग अलग सेक्टर्स में कार्यरत है, जिनमें एक प्रमुख सेक्टर ऑटोमोटिव कंपोनेंट्स है। Metalis forging limited hard forge sports और हाई टेंसाइल फास्टनर्स बनाती है, जो ऑटोमोटिव और नॉन ऑटोमोटिव सेगमेंट्स के लिए होते हैं। इसके प्रोडक्ट्स में क्रैंक शाफ्ट और front axle beam, cam shaft, stub axle bracket, connecting rod, flange yoke, piston और अन्य जो प्रोडक्ट है वो शामिल है।
Axis mutual fund front running मामले में ED का एक्शन।
इसके साथ ही दूसरे मामलों में भी एक्शन देखने को मिल रहा है। दरअसल Axis mutual fund front running मामले में ED ने बड़ी कार्रवाई की है। ED ने डीलर वीरेश जोशी और कई ब्रोकर पर छापेमारी शुरू की है। ED ने फेमा में Axis mutual fund front running मामले में केस भी रजिस्टर किया है। सेबी और इनकम टैक्स पहले ही Axis mutual fund front running मामले में कार्रवाई कर चुका है। सेबी के सर्विलांस सिस्टम ने कुछ अलर्ट जनरेट किए थे। इससे पता चलता है कि कुछ संदिग्ध इकाइयों ने ऐसे ट्रेड किए थे जो देखने में बिल्कुल फ्रंट रनिंग जैसे लग रहे थे। ये ट्रेड एक्सिस म्यूचुअल फंड के ट्रेड से पहले किए गए थे। आपको बता दें कि फ्रंट रनिंग का ये मामला 1 सितंबर 2021 से 31 मार्च 2022 के बीच का है, जिसमें स्टॉक एक्सचेंज के कुछ सदस्यों पर भी इस मामले में मिले होने का पता चला है। जब जांच हुई तो पता चला कि इकाइयां और स्टॉक एक्सचेंज के कुछ सदस्य आपस में मिलकर फ्रंट रनिंग कर रहे थे। यह भी पाया गया है कि ट्रेड से जुड़ी कई तरह की गोपनीय जानकारियों को इन सदस्यों ने लीक करने का काम किया। जैसे ही एक्सिस म्यूचुअल फंड ने पोजीशन ली, वैसे ही एक्सिस म्यूचुअल फंड के यहाँ पर उस वक्त के प्रमुख डीलर वीरेश जोशी से जुड़े कुछ लोगों ने अपनी पोजीशन को स्वायर ऑफ कर दिया, यानी कि शेयर बेच दिए। इस तरह से इन लोगों ने गलत तरीके से मोटा मुनाफा कमाया और उसके बाद ये पूरी धोखाधड़ी का जो पूरा मामला है वो अब सामने आ रहा है।
क्या होती है फ्रंट रनिंग?
जैसा कि इसका नाम है फ्रंट रनिंग, यानी आगे भागना, ये होता भी बिल्कुल वैसे ही है। कई बार ये देखा गया है कि कुछ म्यूचुअल फंड्स की तरफ से लोगों के पैसों को किसी शेयर में निवेश किए जाने से पहले उसके कुछ अधिकारी उस शेयर को खरीद लेते हैं। इससे होता यह है कि जब म्यूचुअल फंड की तरफ से भारी भरकम रकम उस शेयर में डाली जाती है तो ज्यादातर मामलों में देखा गया है कि उसके दाम में एक बड़ा उछाल आता है और इस तरह म्यूचुअल फंड के अधिकारी या उससे जुड़े अधिकारी गलत तरीके से मोटी कमाई कर लेते हैं।
कोलकाता में ED का एक्शन।
इधर ED ने आरजीकर मेडिकल कॉलेज और हॉस्पिटल के पूर्व प्रिंसिपल संदीप घोष से कथित तौर पर जुड़े एक कारोबारी से आठ करोड़ रुपए का सोना जब्त किया है। डॉक्टर घोष फ़िलहाल CBI की हिरासत में हैं। CBI ने डॉक्टर घोष पर अस्पताल में कई वित्तीय अनियमितताओं का भी आरोप लगाया है। इस बात की जाँच की जा रही है कि इतनी बड़ी मात्रा में सोने का कोई अंतर्राष्ट्रीय कनेक्शन है या नहीं। घटना के आसपास सनसनी फैल गई है और घोष के करीबी कारोबारियों को सॉल्ट लेक स्थित उसके घर से हिरासत में लेने वाले ED अधिकारियों के सूत्रों ने बताया कि जाँच एजेंसी ने अन्य कनेक्शनों की भी जाँच की है, जहाँ डॉक्टर घोष मेडिकल घोटालों में मिलने वाले अवैध धन को रखते थे। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक ED ने जाँच के तहत घोष के एक सहयोगी की कुछ संपत्तियों के बारे में पता लगाया है। उसी दिन ED ने जाँच के तहत घोष और उनके तीन सहयोगियों के कोलकाता और हावड़ा समेत कई जगहों पर स्थित आवासों पर छापेमारी की। छापेमारी के बाद एजेंसी ने डॉक्टर संदीप घोष के करीबी सहयोगी प्रसून चटर्जी को हिरासत में लिया है। चटर्जी जो नेशनल मेडिकल कॉलेज में डेटा एंट्री ऑपरेटर के रूप में काम करते थे और पश्चिम बंगाल के कैनिंग शहर में घोष की संपत्तियों पर भी यहाँ पर एक्शन लिया गया है।
कोड वर्ड में हो रहा था करोड़ों का खेल।
इधर मध्य प्रदेश में नर्सिंग कॉलेजों को मान्यता देने के बदले में CBI अधिकारियों पर रिश्वत लेने के आरोप लगे थे। इस मामले में एक व्यापक कोड शब्द प्रणाली का खुलासा हुआ है। रिश्वत लेने के मामले में अधिकारी कोड वर्ड यूज करते थे। इन कोड वर्ड में अचार, माता का प्रसाद और गुलकंद जैसे खाद्य पदार्थ शामिल थे। ये कोड शब्द रिश्वत के लेन देन को छिपाने के लिए इस्तेमाल किए गए थे। CBI ने अपने ही अधिकारियों की जाँच के दौरान इन कोड शब्दों का खुलासा किया। ये रिश्वतखोरी तब सामने आई जब 2022 में अधिवक्ता विशाल बघेल ने एक जनहित याचिका दायर की थी और याचिका में आरोप लगाया गया था कि 2020-2021 में राज्य में कई नर्सिंग कॉलेजों को बिना आवश्यक बुनियादी ढांचे के मान्यता दी गई थी। इस मामले की जाँच के लिए CBI को आदेश मिला है और इस साल फरवरी में CBI ने राज्य के एक सौ उनहत्तर नर्सिंग कॉलेजों को क्लीन चिट दे दी थी। हालाँकि 18 मई को CBI ने 23 लोगों के खिलाफ एफआईआर दर्ज की। इनमें CBI के चार अधिकारी और कई जिलों के नर्सिंग कॉलेजों के अधिकारी शामिल थे। एफआईआर में आरोप है कि ये व्यक्ति अयोग्य कॉलेजों को ओके रिपोर्ट देने के लिए रिश्वत का लेन देन कर रहा था। 15 जुलाई को CBI ने पूर्व इंस्पेक्टर राहुल राज, MadhyaPradesh पुलिस अधिकारी सुशील कुमार मजोका और नर्सिंग कॉलेजों के निदेशकों सहित तो यहाँ पर 14 व्यक्तियों के खिलाफ विशेष CBI न्यायाधीश के समक्ष आरोप पत्र दायर किया। आरोप पत्र में आपराधिक साजिश और भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम की कई धाराओं के तहत आरोप लगाए गए। CBI का आरोप है कि राहुल राज को 10 लाख रुपए की अवैध रिश्वत लेते हुए पकड़ा गया था।
आरोप पत्र के मुताबिक आरोपियों ने कॉलेज अधिकारियों के साथ CBI टीम द्वारा निरीक्षण की अनुसूची साझा करने के बदले में रिश्वत ली। इसके बाद नर्सिंग कॉलेजों के मालिक या कर्मचारी निरीक्षण से पहले या निरीक्षण की तारीख को आवश्यक बुनियादी ढांचे की व्यवस्था कर लेते थे। CBI ने आरोप पत्र में कहा है कि राज और उनके साथियों ने रिश्वत की राशि और निरीक्षण रिपोर्ट के लिए कोड शब्दों का इस्तेमाल किया। अचार कोड नेम था जिसका इस्तेमाल बड़ी राशि की रिश्वत के लिए किया गया था और इस तरह गुलकंद, माता का प्रसाद जैसे कोडवर्ड का इस्तेमाल इन रिश्वतखोर अधिकारियों ने किया। यानी कुल मिलाकर अलग-अलग मामलों में ED और CBI का डंडा चलता हुआ नजर आ रहा है। अब देखना होगा कि आगे किस मामले में कौन सा बड़ा एक्शन होता है, क्योंकि मामले तो कई हैं और इन मामलों में ED किस तरह का ताबड़तोड़ एक्शन लेती है। तो कच्चा चिट्ठा में फिलहाल के लिए इतना ही। आपको हमारी वीडियो की खबरें कैसी लगी कमेंट करके अपनी राय जरूर दें। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और capital TV को सब्सक्राइब जरूर करें। नमस्कार।